Friend, welcome back my YouTube channel. आज की इस video में हम देखेंगे भूगोल सामान्य ज्ञान, जो कि hostelwarden में हमेशा पूछे जाते हैं, ठीक है, और बाकी सारे competitive exam में पूछे जाते हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, आप ध्यान से देखिए। उससे उसको मैं डीपली explain भी करूँगी और उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी, क्रॉस क्वेश्चन भी, आ, मतलब कि मैं उससे क्रॉस क्वेश्चन भी बनाई हूँ, तो उसको भी मैं explain करने वाली हूँ। तो ध्यान से कर, देखिए, video को स्किप मत करिएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। हमारी गैलेक्सी की आकृति है, तो हमारी गैलेक्सी की आकृति क्या है? तो सर्पिल है हमारी गैलेक्सी की आकृति, ठीक है। तो गैलेक्सी का मतलब क्या होता है समझते हैं आप? अगर नहीं समझते हैं तो मैं बताती हूँ। गैलेक्सी का मतलब होता है आकाशगंगा, ठीक है, जिस, जिसमें जो है हमारे सौर मंडल होते हैं, ठीक है, हमारे सौर मंडल होते हैं आकाशगंगा में, ठीक है। आकाशगंगा में करोड़ों तारे और इन तारों के बीच बीच में जो है धूल के कण और गैस के बादल, ठीक है, और ग्रह उपग्रह विभिन्न प्रकार के जो हैं पिंड मौजूद होते हैं, ठीक है। अगर इसे ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि पृथ्वी की गैलेक्सी का नाम क्या है, ठीक है, पृथ्वी की गैलेक्सी का नाम क्या है, तो पृथ्वी की गैलेक्सी का नाम क्या है? आकाशगंगा, ठीक है। अभी मैं बोली कि आकाशगंगा जो है पृथ्वी की गैलेक्सी का नाम है, यानी कि गैलेक्सी को ही आकाशगंगा बोला जाता है और उसे है क्षीर मार्ग या फिर मंदाकिनी और या फिर इंग्लिश में जो बोला जाता है मिल्की वे, ठीक है, मिल्की वे कहा जाता है इंग्लिश में, जिसमें पृथ्वी और हमारा सौरमंडल होता है, ठीक है। I hope आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। अगर समझ आ गया होगा तो video पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नेक्स्ट हम देख लेते हैं पृथ्वी किस गैलेक्सी का भाग है। पृथ्वी किस गैलेक्सी का भाग है, मैं अभी बताई थी किस गैलेक्सी का भाग है। आप ऑप्शन में देख सकते हैं उर्सा माइनर और स्कल्प्टर या ट्रैको या ड्रैको या फिर मिल्की वे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मिल्की वे, है ना। पृथ्वी किस गैलेक्सी का भाग है? तो मिल्की वे है ना। गैलेक्सी का इंग्लिश नाम क्या है? मिल्की वे, ठीक है। तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं सौर मंडल में ग्रहों की संख्या क्या होती है? आठ होती है, है ना। आपको भी पता होगा आठ होती है, हम लोग स्कूल से पढ़ते आ रहे हैं। कौन कौन से आठ वो ग्रह हैं तो आपको पता होगा तो नीचे कमेंट करके बता दीजिए, ठीक है। तो मैं बताती हूँ आठ ग्रह कौन कौन से हैं। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और जो है नेपच्यून है, नेपच्यून, ठीक है, है। आठ ग्रह हैं सौरमंडल के, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं सबसे चमकीला ग्रह है। तो सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है फ्रेंड? पृथ्वी, शुक्र, मंगल, शनि। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? शुक्र है, ठीक है। शुक्र चमकीला क्यों होता है? उसका आ, मतलब वातावरण क्या होता है, चमकीला होने का कारण क्या है? तो ये जो है इसका वातावरण कैसा होता है कि जो है इसके ऊपर जो है ना आ, मतलब कि घने बादल होते हैं, ठीक है, घने बादलों वाला इसका वातावरण होता है, जिसके कारण जो है सूर्य की प्रकाश जो पड़ती है ना वो तीन से चौथाई भाग को परावर्तित कर देता है, ठीक है। परावर्तित करता है तो हमें वो कैसा दिखता है, वो चमकीला दिखता है, है ना। तो इसलिए वो चमकने का कारण क्या है, घने बादलों के कारण है, जिससे सूर्य का जब किरण पड़ता है तो वो ना परावर्तित हो जाता है, ये तीन से चौथाई भाग, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, तो इम्पोर्टेंट है, आप देख लेना, ठीक है, कारण भी जानना ज़रूरी होता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं सौरमंडल में सबसे बड़ा ग्रह है। सौरमंडल में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, आपको पता होगा तो नीचे कमेंट करके बताइए। तो इसका राइट आंसर है बृहस्पति, ठीक है। बृहस्पति को जो है सूर्य से पाँचवा नंबर में पड़ता है ये, ठीक है, सूर्य से पाँचवें नंबर में पड़ता है बृहस्पति। और जो है अगर इससे क्वेश्चन आए, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आए कि गैस पिंड कौन सा है, ठीक है, तो जो है बृहस्पति को गैस पिंड के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, गैस पिंड के नाम से भी जाना जाता है बृहस्पति को, इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। लाल ग्रह किसे कहा जाता है, तो लाल ग्रह किसे कहा जाता है फ्रेंड, आपको पता होगा तो कमेंट करके बता दीजिए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, मंगल ग्रह को जो है लाल ग्रह कहा जाता है, ठीक है। और जो है मंगल ग्रह जो है सूर्य की ओर से चौथे नंबर पे आता है, चौथे नंबर का ग्रह है मंगल ग्रह, ठीक है। तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं पृथ्वी के सबसे निकटतम ग्रह है, ठीक है, पृथ्वी के सबसे निकट का ग्रह कौन सा है फ्रेंड, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, शुक्र, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं शुक्र क्या है, चमकीला ग्रह भी है, ठीक है, उसका कारण मैं आपको बताई थी। पृथ्वी का निकटतम तारा है, तो पृथ्वी का निकटतम तारा कौन सा है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, प्रॉक्सिमा सेंटोरी, ठीक है। सूर्य के बाद जो है प्रॉक्सिमा सेंटोरी पृथ्वी का सबसे नज़दीक का तारा है, ठीक है, सूर्य के बाद, ठीक है। और जो है प्रॉक्सिमा सेंटोरी जो है लगभग बत्तीस हज़ार वर्षों से जो है सूर्य के सबसे निकट का तारा है, ठीक है। और कहा जाता है कि लगभग पच्चीस वर्ष तक जो है ऐसा ही रहेगा, मतलब पृथ्वी के निकट निकट ही रहेगा, ठीक है। सूर्य के बाद जो है ये जो है बत्तीस हज़ार वर्ष से ऐसी ही है, निकट ही है। और जो है कहा जाता है कि पच्चीस हज़ार वर्षों तक जो है ऐसे ही निकट रहेगा प्रॉक्सिमा सेंटोरी, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, इम्पोर्टेंट है याद रखना, ठीक है। सूर्य के सबसे दूर स्थित ग्रह है, तो सूर्य के सबसे दूर स्थित ग्रह कौन सा है फ्रेंड, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, नेपच्यून, यानी कि वरुण जो है।
वरुण कौन सा है? सूर्य के सबसे दूर का ग्रह है, ठीक है, याद रखना। सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? क्या आपको पता है? अगर आपको पता है तो कमेंट करके बता दीजिए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बुध, ठीक है, बुध जो है सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं किस गति के कारण पृथ्वी पर ऋतुएं होती हैं, ठीक है, तो किस गति के कारण होती है पृथ्वी की ऋतुएं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? परिक्रमण, ठीक है, परिक्रमण के कारण होती है। तो ऋतु परिवर्तन का कारण क्या होता है? पृथ्वी द्वारा सूर्य के चारों ओर जो है परिक्रमण और पृथ्वी का अक्षीय झुकाव है, ठीक है। ऋतु में परिवर्तन का कारण क्या है? पृथ्वी द्वारा जो है सूर्य के चारों ओर जो है परिक्रमण और पृथ्वी का अक्षीय झुकाव है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आ सकता है, घुमा के पूछ सकता है, इसलिए मैं समझा रही हूँ आपको, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। किस गति के कारण पृथ्वी पर दिन रात होते हैं? तो किस गति के कारण पृथ्वी पर दिन रात होते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड? ऑप्शन ए घूर्णन, ठीक है। पृथ्वी के घूर्णन करने पर जो है पृथ्वी का जो भाग है सूर्य के सामने होता है, डायरेक्ट होता है, ठीक है, तो वहाँ दिन होता है, और जो भाग सूर्य की विपरीत दिशा में होता है वहाँ पे रात होता है, ठीक है। तो ये जो है कारण घूर्णन के कारण होता है दिन रात, ठीक है। अगर आपको समझ आ रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताओ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें फ्रेंड, ठीक है, क्योंकि मैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाते रहती हूँ, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं दिन और रात कहाँ बराबर होती है। तो कहाँ बराबर होते हैं दिन और रात? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विषुवत रेखा पर, ठीक है, जिसको भूमध्य रेखा भी बोला जाता है, ठीक है। तो दिन रात जो है भूमध्य रेखा पर यानी विषुवत रेखा पर होता है, लगभग बराबर होता है, है ना, ठीक है। इससे ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि भूमध्य रेखा जो है कहाँ से होकर गुजरती है, ठीक है, कहाँ कहाँ से होकर गुजरती है, ठीक है। तो कहाँ कहाँ से होकर गुजरती है? इक्वाडोर, ठीक है, कोलंबिया, ब्राज़ील, साओ टोम और प्रिंस प्रिंसिपे, ठीक है, बैगोन बैगोन, ठीक है, गैबोन से गुजरती है, और कांगो गणराज्य से, और जो है कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य और युगांडा, केन्या और सोमालिया, मालदीव और जो है इंडोनेशिया और किरीबाती, ठीक है। यहाँ से जो है चौदह जगह से जो है भूमध्य रेखा गुजरती है, ठीक है।
और अगर ऐसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भूमध्य रेखा जो है भारत में कहाँ कहाँ से गुजरती है, कौन कौन से राज्य से गुजरती है, ठीक है, ऐसे पूछा जाए, ठीक है, इम्पॉर्टेंट है, है ना, कि भूमध्य रेखा जो है भारत में कहाँ कहाँ से गुजरती है, कौन कौन से राज्य से, तो आठ राज्यों से होकर गुजरती है भूमध्य रेखा, ठीक है। कौन कौन से स्थान से, कौन कौन से राज्य से, राजस्थान, गुजरात, भू मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम, ठीक है। उसमें हम आ, हमारा छत्तीसगढ़ भी है, ठीक है। याद रहेगा कौन कौन से राज्य से, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम, ठीक है। ये जो है आठ राज्यों से होकर भूमध्य रेखा गुजरती है। नेक्स्ट हम देखते हैं वो अक्षांशों के बीच की दूरी क्या होती है, मतलब सॉरी दो अक्षांकों के बीच की दूरी है, ठीक है। तो इसमें मिस्टेक हो गया है, स्पेलिंग मिस्टेक है, ठीक है। दो अक्षांकों के बीच की दूरी क्या होती है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी 111 किलोमीटर की होती है, ठीक है, दो अक्षांकों के बीच की दूरी, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं निम्न में से पृथ्वी का उपग्रह है, तो पृथ्वी का उपग्रह कौन सा है निम्न में से, तो क्या है इसका राइट आंसर ऑप्शन ए चंद्रमा, ठीक है। आपको पता ही होगा निम्न में से पृथ्वी का उपग्रह कौन सा है, चंद्रमा है, ठीक है, याद रखना अगर नहीं याद है तो। नेक्स्ट हम देख लेते हैं निम्न में से किस तिथि को दिन रात बराबर होते हैं, ठीक है। निम्न में किस तिथि में जो है दिन रात बराबर होते हैं, तो कौन सी तिथि में होते हैं, 21 मार्च और जो है 23 सितंबर को जो है दिन रात बराबर होते हैं, ठीक है। यानी कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी, ए और बी, ठीक है, दोनों जो है होंगे, ठीक है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो है सूर्य की सीधी किरणें जो है भूमध्य रेखा पर पड़ती है, इसलिए जो है 21 मार्च और 23 सितंबर को जो है दिन रात बराबर होते हैं। इम्पॉर्टेंट है याद रखना किस लिए होता है, क्योंकि जो है सूर्य की किरणें भूमध्य रेखा पर डायरेक्ट पड़ती है ना, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं चंद्र ग्रहण होता है जब, कब होता है चंद्र ग्रहण? पृथ्वी एवं सूर्य के बीच में चंद्रमा आ जाती है, या फिर सूर्य पृथ्वी एवं चंद्रमा एक सीध में होती है, या पृथ्वी एवं चंद्रमा का बीच सूर्य आ जाता है, या फिर पृथ्वी सूर्य एवं चंद्रमा का बीच आ जाती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड, ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी सूर्य चंद्रमा, पृथ्वी सूर्य जो एवं चंद्रमा के बीच आ जाती है, ठीक है, तो तब जो है चंद्र ग्रहण होता है। इम्पोर्टेंट है, याद रखना, ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। सूर्य ग्रहण होता है, कब होता है सूर्य ग्रहण? सूर्य पृथ्वी एवं चंद्रमा के बीच आ जाता है, या फिर सूर्य पृथ्वी एवं चंद्रमा एक सीधे में होती है, या फिर सूर्य चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है, फिर सूर्य पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, ठीक है, सूर्य एवं पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं मध्य रात्रि एवं सूर्य कहाँ दिखाई देता है, ठीक है, तो मध्य रात्रि और सूर्य कहाँ दिखाई देता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नॉर्वे में, ठीक है, नॉर्वे में जो है मध्य रात्रि का सूर्य दिखाई देता है, ठीक है। तो एक जो है मध्य रात्रि का सूर्य का दिखाई देना, ये जो है प्राकृतिक घटना है ना, कि ध्रुवीय वृत्त पर जो है देखी जाती है, नॉर्वे के ध्रुवीय वृत्त पर देखी जाती है, क्योंकि जो है सूर्य जो है कर्क रेखा पर जो है नाइन्टी डिग्री पर जो है होता है, ठीक है, सूर्य कर्क रेखा पर नाइन्टी डिग्री पर होता है, इसलिए जो है मध्य रात्रि पर जो है सूर्य दिखाई देता है नॉर्वे में, ठीक है। नॉर्वे जो है यूरोप महाद्वीप में स्थित एक देश है, ठीक है। नॉर्वे जो है यूरोप महाद्वीप में स्थित एक छोटा देश है, इसकी राजधानी जो है ओस्लो है, ठीक है। इसकी राजधानी क्या है नॉर्वे की? ओस्लो है। और इसकी जो राजभाषा है नॉर्वेजियन भाषा है, ठीक है। और अगर जो है ऐसे क्वेश्चन आ जाए, ठीक है, मतलब कि कौन से देश को शांतिपूर्ण देश भी कहा जाता है, ठीक है, तो किसको कहा जाता है शांतिपूर्ण देश? नॉर्वे को कहा जाता है, ठीक है। नॉर्वे कहाँ स्थित है? यूरोप महाद्वीप में स्थित है, ठीक है। और इसकी राजधानी है ओस्लो और इसकी राजभाषा है नॉर्वेजियन भाषा, ठीक है। और ये किस लिए फेमस है? क्योंकि इसमें जो है मध्य रात्रि में सूर्य दिखाई देता है, ठीक है, इसलिए वो फेमस है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं पृथ्वी की ऊपरी परत को कहते हैं। तो ऊपरी परत को क्या कहते हैं फ्रेंड? आपको पता ही होगा, आपको तो पता ही होगा ऊपरी परत को क्या कहते हैं, क्रस्ट कहते हैं, यानी कि भूपर पट्टी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं पृथ्वी की ऊपरी परत यानी कि भूपर पट्टी में किस तत्व की मात्रा सर्वाधिक होती है? तो किस तत्व की मात्रा सर्वाधिक होती है? आपने पढ़ा है तो कमेंट करके बता दीजिए कौन से मात्रा, कौन से तत्व की जो है आ, मात्रा सर्वाधिक होती है।
तो कौन सा होता है? ऑक्सीजन होता है, है ना, ऑक्सीजन होता है। पृथ्वी की ऊपरी परत में जो है कौन से तत्व की मात्रा अधिक होती है, सर्वाधिक होती है? ऑक्सीजन की मात्रा, जो कि 46.6% होती है, ठीक है। ऑक्सीजन की मात्रा इम्पोर्टेंट है, ऐसे भी पूछा जा सकता है कि ऑक्सीजन भूपर पट्टी में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है, तो कितनी होती है? 46.6% होती है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, नेक्स्ट खनिज तेल एवं कोयला किन चट्टानों में पाया जाता है? खनिज तेल एवं कोयला किन चट्टानों में पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है अवसादी, ठीक है। अवसादी चट्टानों में जो है खनिज तेल और कोयला पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं वनस्पति एवं जीव जंतुओं का जो है जीवाश्म कैसी चट, चट्टानों में पाया जाता है, ठीक है। तो जिसको फॉसिल्स कहा जाता है ना। वनस्पतियों एवं जीव जंतुओं का जीवाश्म कैसी चट्टानों में पाया जाता है? तो कैसी चट्टानों में पाया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अवसादी चट्टानों में। आपने अगर बॉटनी पढ़ा होगा या फिर बॉटनी वॉटनी पढ़ा होगा तो आपने पढ़ा होगा इसके बारे में, जीवाश्म के बारे में, ठीक है। अवसादी चट्टानों में पाया जाता है, ठीक है, जीवाश्म। नेक्स्ट हम देख लेते हैं विश्व का सबसे ऊंचा ज्वा ज्वालामुखी पर्वत है। तो विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कौन सा है? इसका राइट आंसर है कोटोपैक्सी, ठीक है। कोटोपैक्सी जो है ऊंचा सबसे, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है, ठीक है, कोटोपैक्सी। नेक्स्ट हम देख लेते हैं भूकंप की तीव्रता की माप किस यंत्र के द्वारा की जाती है? तो भूकंप की मा तीव्रता की तीव्रता की जो माप है किस यंत्र के द्वारा की जाती है? तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड ऑप्शन बी सिस्मोग्राफ, ठीक है। सिस्मोग्राफ की जो है का जो आविष्कार है किसने किया था? 1931 में अमेरिकी भूकंप वैज्ञानिक जो कि है हैरी वुड और जो है फ्रैंक न्यूमैन, ठीक है, हैरी वुड और फ्रैंक न्यूमैन द्वारा जो है ये भूकंप वैज्ञानिक हैं जिन्होंने जो है 1931 में सिस्मोग्राफ का आविष्कार किया था, ठीक है, जो कि भूकंप की तीव्रता की माप करता है, ठीक है, एक यंत्र है। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं विश्व का सर्वाधिक ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है। तो विश्व का सर्वाधिक ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है फ्रेंड? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोटोपैक्सी, ठीक है।
नेक्स्ट हम देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप ज्वालामुखी में मुखी नहीं है, ठीक है। निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में ज्वालामुखी नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया में जो है ज्वालामुखी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, विश्व का सबसे ऊंचा पठार है, तो विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तिब्बत का पठार, ठीक है। आपने पढ़ा होगा तिब्बत का पठार के बारे में, ठीक है। तो तिब्बत का पठार जो है पाँच हज़ार मीटर ऊंचा है, ठीक है। पाँच हज़ार मीटर जो है ऊंचा है, जो उत्तर में कुनलुन और दक्षिण में जो है हिमालय पर्वत से घिरा हुआ है, ठीक है। तो ऐसे पूछा जाता है कि ऐसे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, कि भारत का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है, तो कौन सा पठार है भारत का सबसे ऊंचा पठार? तो दक्कन का पठार है। दक्कन के पठार के बारे में भी आपने पढ़ा होगा, ठीक है, जो कि भारत का सबसे ऊंचा पठार है। ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। विश्व का सबसे ऊंचा पठार है तिब्बत का पठार और भारत का सबसे ऊंचा पठार है दक्कन का पठार, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, विश्व की सबसे गहरी झील है, तो विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? तो बेकाल, ठीक है। बेकाल जो है विश्व की सबसे गहरी झील है जो कि रूस में स्थित है, ठीक है। बेकाल झील एक विशाल मीठे पानी की झील है, ठीक है। इसकी औसत गहराई जो है सात सौ चौवालीस दशमलव चार मीटर है, ठीक है। और ये झील जो है रूस के साइबेरिया में स्थित है, ठीक है, साइबेरिया में स्थित है रूस के। और इसको जो है इसकी लम, मतलब गहराई कितनी है? सात सौ चौवालीस दशमलव चार मीटर, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं विश्व की सबसे बड़ी झील है, तो विश्व की सबसे बड़ी झील और विश्व की सबसे बड़ी गहरी झील कहाँ पे थी? बेकाल, रूस में। और विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी झील है कैस्पियन, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, तो मीठे पानी की झील कौन सी है भाई? सबसे बड़ी वो जो है मीठे पानी की जो झील बताई थी वो सबसे गहरी झील थी, है ना। और ये पूछ रहा है, आप कंफ्यूजन मत होइएगा, ठीक है। रूस में जो है बेकाल वाल बेकाल जो झील है वो गहराई सबसे विश्व की सबसे गहराई झील है, ठीक है, जो कि मीठे पानी वाली ही है। लेकिन अभी पूछ रहा है विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, बड़ी पूछ रहा है ना। तो इस क्वेश्चन में आप कंफ्यूजन मत होइएगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबसे बड़ी मीठे पानी वाली झील कौन सी है? सुपीरियर, ठीक है।
नेक्स्ट हम देख लेते हैं विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? तो विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की जो झील है तो कौन सी है? कैप्सी कैस्पियन, ठीक है, जो है खारे पानी की झील है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं विश्व की सबसे ऊंची झील है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? टिटिकाका, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है भाई? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ग्रीनलैंड, ठीक है, ग्रीनलैंड जो है विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं विश्व का सबसे छोटा महादेश है, तो इसका राइट आंसर है ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट है विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है। विश्व की सबसे लंबी पर्वत पर्वत श्रेणी कौन सी है? एंडीज, ठीक है। नेक्स्ट है विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है, ठीक है, तो विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? सहारा मरुस्थल जो है विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है। इम्पोर्टेंट है, याद रखना, ये पिछले मतलब कि प्रीवियस ईयर में पूछा भी गया है बहुत सारे एग्जाम में। नेक्स्ट है पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग पर जलमंडल का विस्तार है? तो पृथ्वी के किस प्रतिशत भाग पर जलमंडल का विस्तार है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपको पता होगा तो कमेंट करके बता दीजिए, आपको पता ही होगा इसके बारे में, ठीक है। तो सेवेंटी फाइव परसेंट जो है है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं सबसे बड़ा महासागर है, तो सबसे बड़ा महासागर किसको कहा जाता है भाई? आपको पता होगा तो कमेंट करके बताइए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रशांत, ठीक है, प्रशांत जो है, प्रशांत महासागर जो है सबसे बड़ा महासागर है, प्रशांत महासागर, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं विश्व का सबसे गहरा गर्त है, तो विश्व का सबसे गहरा गर्त कौन सा है? मारियाना ट्रेंच, ठीक है, मारियाना ट्रेंच जो है विश्व का सब सबसे गहरा गर्त है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं समुद्री जल में कौन सा लवण सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो कौन सा लवण जो है सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है समुद्री जल में? सोडियम क्लोराइड, ठीक है, जो है समुद्री जल में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं उच्च ज्वार, उच्च ज्वार जो है सूर्य चंद्रमा एवं पृथ्वी के एक सीधे में आने से आता है, तो ऐसा कब होता है? तो ऐसा कब होता है?
अमावस्या और पूर्णिमा को, ठीक है, जो है उच्च ज्वर जो है ऐसा होता है, ठीक है। जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सीध में आते हैं तो कब आते हैं? अमावस्या और पूर्णिमा को आते हैं, जब उच्च ज्वर जो है होता है तब, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए और बी दोनों, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं पाक जल संधि किसको जोड़ती है, ठीक है। पाक जल संधि किसको जोड़ती है फ्रेंड? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मन्नार और बंगाल की खाड़ी को जो है पाक जल संधि जोड़ती है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं लाल सागर भूमध्य सागर, लाल सागर भूमध्य सागर से किस नहर के द्वारा जो है जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड? स्वेज, ठीक है। लाल सागर और जो है भूमध्य सागर आ, कौन से नहर के द्वारा जुड़ा हुआ है? स्वेज, ठीक है, स्वेज नहर के द्वारा जुड़ा हुआ है जो है है। नहर जो है स्वेज के इस्तमुस, ठीक है, इस्तमुस से होकर जो है अफ्रीका और एशिया को विभाजित करती है, ठीक है। आप याद रखना इम्पोर्टेंट है, ठीक है। नहर जो है स्वेज के, ठीक है, स्वेज नहर बोला जा रहा है ना, तो स्वेज के, स्वेज में स्थित जो नहर है, मतलब कि स्वेज के इस्तमुस में से होकर जो है, स्वेज के इस्तमुस से होकर अफ्रीका और एशिया, ठीक है, अफ्रीका और एशिया को विभाजित करते हैं, ठीक है, करते हुए जो है भूमध्य सागर का जो है लाल सागर से जोड़ता है, ठीक है, भूमध्य सागर को जो है लाल सागर से जोड़ता है न, जो कि स्वेज नहर, नहर मतलब कि नहर है, जो किसको अफ्रीका और एशिया को विभाजित करते हुए गुजरता है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं विश्व की सबसे लंबी नदी है, तो आपको पता होगा तो कमेंट करके बता दीजिए। तो विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील नदी को कहा जाता है विश्व की सबसे आ, मतलब कि लंबी नदी। और सबसे बड़ी नदी, विश्व की सबसे बड़ी नदी किसको कहा जाता है? अमेजन को कहा जाता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, आप याद रखना, कंफ्यूज मत हो जाना। सबसे बड़ी नदी अगर पूछता है तो अमेजोन है, और सबसे लंबी नदी पूछता है तो नील नदी है, ठीक है। नील नदी की जो लंबाई है 6650 किलोमीटर है, ठीक है, जो कि अफ्रीका में इथोपिया के विक्टोरिया नाम के एक झील से निकलती है, ठीक है, नील नदी। नेक्स्ट हम देख लेते हैं बदगाह किस नदी, सॉरी बगदाद जो है, बगदाद किस नदी के किनारे स्थित है? तो बगदाद किस नदी के किनारे पर स्थित है?
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? टिग्रिस, ठीक है। टिग्रिस नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। बगदाद जो है इराक की राजधानी है। आपको बता दूं बगदाद जो है इराक की राजधानी है और जो है टिग्रिस नदी के किनारे में स्थित है, ठीक है। और जो है तुर्की के पहाड़ों से निकलकर इराक से होकर बहती है टिग्रिस नदी, ठीक है। सॉरी, टिग्रिस नदी जो है, टिग्रिस नदी जो है कहाँ से निकलती है? तुर्की के पहाड़ों से निकलती है और इराक से होकर बहती है, ठीक है। और बगदाद जो है इराक की राजधानी है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है, ठीक है, या फिर कौन सा है जलप्रपात सबसे ऊंचा? तो इसका राइट आंसर है एंजिल, ठीक है। एंजिल जलप्रपात जो है विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ठीक है। तो अगर छत्तीसगढ़ का पूछा जाए तो मतलब कि पहले कहा जाता था, अभी बहुत सारे नए नए वाटरफॉल्स मिलते जा रहे हैं, तो उस पर उसके कारण जो है अभी मतलब कि ऐसे नहीं बोला जा सकता कि तीरथगढ़ ही होगा, लेकिन अब अभी तक जो है तीरथगढ़ को ही माना जा रहा था, ठीक है। छत्तीसगढ़ का सबसे ऊंचा जलप्रपात जो है तीरथगढ़ को माना जा रहा था, लेकिन अगर विश्व का जो ऊंचा जलप्रपात जो है एंजिल है, ठीक है, जिसकी ऊंचाई जो है तीन हज़ार दो सौ बारह फीट है, ठीक है। और गहराई की बात करें तो आठ सौ सात मीटर है, ठीक है। कंफ्यूज मत होइएगा, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित गैस है। तो वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में उपस्थित गैस कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है नाइट्रोजन, ठीक है। नाइट्रोजन जो है सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित है। आप मत बोल देना कि ऑक्सीजन है, ठीक है, या फिर कार्बन डाइऑक्साइड है, तो ये दोनों में आप कंफ्यूजन मत होइएगा। नाइट्रोजन जो है वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में उपस्थित गैस है, ठीक है, जिसका अनुपात जो है अठहत्तर दशमलव आठ प्रतिशत है। उसके बाद जो है नाइट्रोजन के बाद जो है ऑक्सीजन पाया जाता है सर्वाधिक मात्रा में, नाइट्रोजन के बाद, ठीक है। वायुमंडल में जो है और नाइट्रोजन के बाद सबसे पहले नाइट्रोजन जिसके जिसका अनुपात है सेवेंटी एट पॉइंट एट परसेंट, ठीक है। और जो है उसके बाद नाइट्रोजन के बाद ऑक्सीजन आता है जिसका परसेंट होता है बीस दशमलव पंचानवे प्रतिशत, ठीक है, बीस दशमलव पंचानवे प्रतिशत जो है ऑक्सीजन पाया जाता है नाइट्रोजन के बाद। उसके बाद जो है ऑक्सीजन के बाद जो है ऑर्गन, ठीक है, तीसरा पोजीशन पे जो है सर्वाधिक मात्रा में कौन सा पाया जाता है, तीसरे में, ठीक है, ऑर्गन पाया जाता है, जिसका प्रतिशत है ज़ीरो दशमलव ज़ीरो दशमलव पंचानवे प्रतिशत, ठीक है। फिर उसके बाद जो है कार्बन डाइऑक्साइड आता है चौथे नंबर पर। पहले आता है नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन, फिर आता है ऑर्गन, फिर आता है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। ये आप याद रखना, ठीक है, इम्पोर्टेंट है, ठीक है। नाइट्रोजन, फिर आता है ऑक्सीजन, फिर आता है ऑर्गन, ठीक है, ठीक है, और उसके बाद आता है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं वायुमंडल की सबसे निचली परत है। तो वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? आपको पता होगा तो कमेंट करके बताएं। तो इसका राइट आंसर है क्षोभ मंडल, ठीक है। क्षोभ मंडल जो है वायुमंडल की सबसे निचली परत है।
तो वायुमंडल की सबसे निचली परत कौन सी है? क्षोभ मंडल है, ठीक है, जिसको कहा जाता है ट्रोपोस्फेयर, ठीक है। क्षोभ मंडल को ट्रोपोस्फेयर कहा जाता है। तो वायुमंडल के जो है पांच परत होते हैं। कौन कौन से होते हैं? पांच परत। क्षोभ मंडल एक तो पहला, ठीक है, जिसको ट्रोपोस्फेयर कहा जाता है, जो कि निचली परत है ना, वायुमंडल की सबसे निचली परत है क्षोभ मंडल, जिसको ट्रोपोस्फेयर कहा जाता है। और समताप मंडल सेकंड है समताप मंडल, जिसको स्ट्रेटोस्फेयर कहा जाता है। और तीसरा है मध्य मंडल, जिसको मेसोस्फेयर कहा जाता है, ठीक है। और चौथा है ताप मंडल, जिसको थर्मोस्फेयर कहा जाता है। और जो पांचवा जो है बाह्य मंडल, जिसको एक्सोस्फेयर कहा जाता है, ठीक है। तो ये पांच आ, मतलब कि लेयर हैं, ठीक है, वायुमंडल के। इसका क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। वायुमंडल की किस परत में मौसम संबंधित घटनाएं होती हैं? तो कौन से परत में होती हैं वायुमंडल की जो है मौसम संबंधी घटनाएं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड? क्षोभ मंडल में ही होता है, ठीक है, जो कि निचली परत है <clears throat> जिसको ट्रोपोस्फेयर कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं ओजोन परत किस वायुमंडलीय परत में पाई जाती है, ठीक है। तो कौन से वायुमंडल परत में ओजोन परत पाया जाता है?
समताप मंडल में जो है ओजोन परत का जो है आ, मतलब कि ओजोन परत पाया जाता है समताप मंडल में, ठीक है। समताप मंडल को क्या कहा जाता है? स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है। ओजोन लेयर जो है बहुत इंपॉर्टेंट लेयर होता है ना, जो कि सूर्य जो सूर्य का जो यूवी रेस आता है, ठीक है, पराबैंगनी किरण जिसको कहा जाता है, पराबैंगनी किरण को हम तक पहुंचने में जो है वो उसको रोक लेता है, ठीक है, वो हम तक आने नहीं देता है, क्योंकि बहुत जो है हानिकारक होता है पराबैंगनी किरण। वो क्या करता है, म्यूटेंट करता है ना, मतलब कि ह्यूमन बॉडी में जो है म्यूटेंट करता है, इसलिए जो है वो हानिकारक है पराबैंगनी किरण, ठीक है, उससे हम लोग को जो है बचाता है, इसलिए ओजोन लेयर का जो होना है वो ज़रूरी होता है, ठीक है। तो ओजोन का जो फॉर्मूला क्या है, ओजोन का फॉर्मूला है ओ थ्री, ठीक है, ओ थ्री होता है ओजोन का फॉर्मूला, ओ थ्री होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं वायुमंडल की किस परत से रेडियो तरंगें परिवर्तित होती है। तो किस परत से जो है वायुमंडल की रेडियो तरंगे रेडियो तरंगें परिवर्तित होती है वायुमंडल की कौन सी परत से? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आयन मंडल, ठीक है। आयन मंडल से जो है रेडियो तरंगें परिवर्तित होती है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं वायु दाब मापने का यंत्र है। तो वायु दाब मापने का यंत्र कौन सा है? बैरोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं वायुमंडल की आर्द्रता मापने वाला यंत्र है, ठीक है। तो वायुमंडल की आर्द्रता मापने वाले यंत्र कौन सा है फ्रेंड? तो इसका राइट आंसर है हाइग्रोमीटर, ठीक है। हाइग्रोमीटर से आर्द्रता, वायुमंडल की आर्द्रता मापा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं ओजोन परत पृथ्वी वासियों की रक्षा करती है। तो अभी मैं बताई थी कि किससे करती है, तो इसका जो है राइट आंसर देख लेते हैं किससे करती है। सूर्य से निकलने वाली अल्ट्रावायलेट किरणें यानी कि यूवी रेस, ठीक है। यूवी का जो फुल फॉर्म है अल्ट्रावायलेट है, ठीक है। तो जो है सूर्य से निकलने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों से जो है ओजोन परत हमारी, हमारा जो है प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो ये था आज का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। आगे वाले video में और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मैं लेकर आऊँगी। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड तो सब्सक्राइब कर लीजिए। video पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ।